और अब बाद गॉलेर के एक ऐसी सफलता की कहाने की जो सकारात्मक तक असंचार करने वाली है स्टार्टप इंडिया योजना का युवाओं को अपने पैरों पर खड़ा करने वाली इस थाबित हुई है गॉलेर के नितिन ने योजना के जरिये कैसे अपनी सफलता की अबारत लेकी देखते हैं इस खबर बे केंदे सरकार द्वारा शुरू की गए स्टार्टप इंडिया योजना ने कर युवाओं के सपनों को एक नई उडान दी है ये तो सब ही जानते हैं कि युवाओं के पास आइडियास की कमी नहीं होती बस वह ऐसा प्लेटफॉर्म चाहते हैं जहां उनके काम को मनजल हासिल हो सके स्टाटप इंडिया कारिक्रा में एक ऐसा ही प्लेटफॉर्म है जहां युवा और दिमी अपने आइडियास से खुद को लाभा कमा ही रहे हैं साथ ही दूसरों को भी रोजगार दी रहे हैं ऐसा ही कुछ कर दिखाया ही गौलर के निटन पमनानी ने निटन ने डिजटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से हुनरबाजों को एक मन चुपलब्द कराया और जिसके माध्यम से वो लोगों को रोजगार भी प्रदान कर रहे हैं आज उन से सैक्डों लोग जुड़कर देश विदेश में अपनी एक खास पहचान बना रहे हैं गौलर के निटन पमनानी ने आईटोकरी.डाट कॉम की शुरवात की है इसमें देश विदेश के आर्ट एंड क्राफ्ट का काम करने वाले लोगों को जुड़ा जा रहा है उन्होंने शुरवात में चार लोगों के साथ की थी लेकिन आज उनके साथ बड़ी संख्या में लोग देश भर से जुड़ गए हैं इसके माध्यम से उन्हें रोज के 300 आर्डर मिलते हैं नितिन ने बताया कि वो जो काम कर रहे हैं वो काम करने वाले देश में बहुत सी कमपनिया हैं लेकिन उन्होंने कुछ अलग करके दिखाया क्योंकि अन्ने कमपनी किसी से सामान लेकर उसे लिफ्ट करती है जबकि वो सामान खरी देते हैं और फिर उसे आनलाइन डिमांड पर सेल करते हैं इससे बनाने वाले को पूरा ध्यान अपनी क्रियेटिविटी निखारने पर रहता है नेतिन दिल्ली में जॉब करते थे, सैलरी भी अच्छी थी लेकिन उन्हें कहीं न कहीं लगता था कि टैलेंट जॉब करने के लिए नहीं है क्योंकि इससे वो केवल अपना भला कर पा रहे हैं लोगों का नहीं तब उन्होंने स्टार्ट अप की शिर्वात की और थोड़े से स्ट्रोगल के साथ ही अब उनका देश में अच्छा खासा एक नेटवर्ग है आज आईटोकरी.com स्टार्ट अप से जुड़े 10,000 से अदे का आर्टेस्ट अपने हुनर से लाप कमा रहे हैं इसके साथ ही उन्होंने इस वियवसाई के माध्यम से अपनी टीम के रूप में भी कई लोगों को रोजगार उपलब्ध कराया है और उनके आट और क्राफ्ट के सामान केवल मध्यप्रदेश में ने करती देश में भी पैचान देश्ट अपने पर देशबर में हमारे से तकरीबन 500 से जादा आटिजन ग्रूप और इस तरह जुड़ी हुई हैं जो हाथ के सामान बनाती है पूरे देश सहित मध्यप्रदेश के भी तमाम जो आटिजन है चंदेरी है बाग है और बाटिक है और इस तरह की महिश्वरी है जो भी समान है वो भी समान आप आई टोकरी से खरी सकते हैं और इसके अलावा आने वाली समय में जो राकी आने वाली है, उसके लिए हमनों बहुत अची तेयारी कर रहे हैं, जो भी आर्टीजनल राकी होती है, जो हाथ से लोग बनाते हैं, अलग-अलग क्राफ्ट की, चाहे हो बैंबू राकी हो, ब्लू पॉटरी में राकी हो, काफी इन्हें तरह की राकियां आप आये टूकरी से खरी सकते हैं, इस राकी के सीजनले,